वहीं बड़ी खबर आपको बता दें, महोबा में समाचार प्लस की खबर का असर हुआ है। खबर चलने के बाद आरोपी पुलिस वालों पर कार्रवाई की गई है। 3 पुलिसकर्मियों को निलंबित कर दिया गया है। चौकी in-charge Devendra Yadav सहित 2 सिपाही को निलंबित कर दिया गया है। आपको बता दें कि गजेंद्र और दीपक जो सिपाही थे उनको भी निलंबित कर दिया गया है। वहीं मामले में पुलिस कर्मियों समेत 5 लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया है। IPC की धारा 420 और 323 सहित भ्रष्टाचार का मामला उन पर दर्ज किया गया है। आपको बता दें कि पूरा मामला क्या था, एक युवक की पिटाई और गुप्तांग में पेट्रोल डालने का ये पूरा मामला था, जिस पर समाचार प्लस ने बड़ी प्रमुखता से इस मुद्दे को उठाया था, इस खबर को दिखाया था, जिसके बाद कार्रवाई हुई है। तो समाचार प्लस की खबर का असर हुआ है। चौकी in-charge Devendra Yadav सहित 2 सिपाही को निलंबित कर दिया गया है। तो आरोपियों के खिलाफ महोबा कोतवाली में मुकदमा भी दर्ज कर लिया गया है। समाचार प्लस की खबर का असर हुआ है। खबर चलने के बाद आरोपी पुलिस वालों पर कार्रवाई हुई है। 3 पुलिसकर्मियों को निलंबित कर दिया गया है। आपको बता दें, मामला था जहां युवक की पिटाई की गई थी, उस पर झूठा मुकदमा दर्ज किया गया था। उसके गुप्तांग में पेट्रोल डालकर उसके साथ बेरहमी से उसे पीटा गया था। ये पूरा मामला था जो समाचार प्लस ने प्रमुखता से दिखाया था, जिसके बाद कार्रवाई हुई है। तो खबर चलने के बाद आरोपी पुलिस वालों पर कार्रवाई हुई है। आपको बता दें, 3 पुलिसकर्मियों को निलंबित कर दिया गया है। चौकी in-charge Devendra Yadav सहित 2 सिपाही इस पूरे मामले में निलंबित कर दिए गए हैं। सिपाही गजेंद्र और दीपक को निलंबित कर दिया गया है। वहीं मामले में पुलिसकर्मियों समेत 5 लोगों के खिलाफ मुकदमा भी दर्ज किया गया है। IPC की धारा 420 और 323 सहित भ्रष्टाचार का मामला इन पर दर्ज किया गया है। तो महोबा से जो ये मामला था, ये घटना हुई थी, एक युवक की पिटाई की थी पुलिस ने बेरहमी से, जिस खबर को समाचार प्लस ने प्रमुखता से दिखाया था और इस खबर को दिखाने के बाद कार्रवाई की गई है। तो महोबा में समाचार प्लस की खबर का असर हुआ है, जहां खबर दिखाने के बाद कार्रवाई की गई है। 3 पुलिस कर्मियों को निलंबित कर दिया गया है। आपको बता दें कि इन तीनों पुलिसकर्मियों पर यह आरोप था कि इन्होंने युवक को झूठे मुकदमे में फंसाया था।